तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ बातचीत करने जा रहे हैं pivot table. And pivot table में हम डिस्कस करेंगे कैलकुलेशन। हमारे साथ रैश अहमद जी है और as a demo class mister Satyendra Kushwaha ji ने ज्वाइन किया है। सत्येंद्र जी, मेरी आवाज आपको आ रही है?
Yes sir.
चलिए, तो आज की जो टॉपिक है इस क्लास की, वो टॉपिक ये है कि पिवट टेबल के अंदर हम किस तरीके से कैलकुलेशन करेंगे। तो पिवट टेबल की दो क्लास इसमें हो चुकी है, तीसरी क्लास में हम बातचीत करने जा रहे हैं, तीसरी I think चौथी क्लास में हम बातचीत करने जा रहे हैं कि किस तरीके से पिवट के अंदर हम कैलकुलेशन को करेंगे। तो हमारे पास एक data है, सिंपल data है, name, state, city, product ID, product quantity and MRP। अब मैं इस पे सिंपल सा नेम बाय प्रोडक्ट का टोटल निकालता हूं। तो मैंने इसको ओके किया, पिवट टेबल एक अगली सीट पे लग गई। मैंने नेम को उठाया, रो में रखा, क्वांटिटी को उठाया एंड वैल्यू में रखा, हमारा टोटल यहाँ पे निकल गया है।
सर ये रिकॉर्डिंग का परमिशन दीजिए प्लीज सर.
अब हाँ, लकी खान जी, मैं रिकॉर्डिंग की परमिशन आपको दे दी है, आप रिकॉर्ड कर सकते हैं।
Thank you sir.
अब इसमें जो आप देख पा रहे हैं कि हमें निकल चुका है, मुझे इसमें टारगेट की जरूरत है। तो हमारे पास data है, data में हमने टारगेट को ऐड किया। मान लीजिए कि ये तो हमारा सेल है, हमारा जो 30,000 मान लीजिए क्वांटिटी का टारगेट हर किसी को दिया गया है, तो 30,000 हमने डाला। अब देखिए, कोई भी data को चेंज कर, जैसे मैंने इसको मान लीजिए 50 को 51 0 कर दिया, तो अब इसका T2 हो गया है, तो T2 यहाँ पे है, यहाँ पे है, हाँ। अब इसकी रिफ्रेश करते हैं, आप देखेंगे कि 20,124 से बढ़ जाएगा। जस्ट रिफ्रेश करते हैं, बढ़ गया, 583 हो गया। बट यहाँ हमारे system में जब भी कोई data चेंज करते हैं तो आपका पिवट अपने आप अपडेट नहीं होता है, आपको रिफ्रेश करना होता है। लेकिन अगर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टारगेट नाम का कुछ नहीं दिख रहा है, क्योंकि हमने टारगेट को पिवट लगाने के बाद ऐड किया है। जब मैंने पिवट लगाया तो मेरा पिवट जो है 39414 तक लगा, उसके नीचे नहीं लगा। उसके नीचे अगर लगाना चाहते हैं तो ये आपका टारगेट आपके सामने दिख रहा है।
माफ कीजिएगा स्पेलिंग मिस्टेक है। हाँ, तो इस टारगेट का मुझे पिवट पे चाहिए, तो हमें पिवट के रेंज को रीसेलेक्ट करना पड़ेगा। तो पिवट पे क्लिक करूंगा, पिवट टेबल एनालाइज में जाऊंगा, फिल आइटम सेट पे जाके, नहीं माफ कीजिएगा, यहाँ सोर्स पे change data source, change data source पे जाऊंगा और पिवट को वापस हम रीसेलेक्ट कर लेंगे और उस टारगेट को भी अपने अंदर ले लेंगे। अब यहां देखिए नीचे टारगेट आ गया। अब मैंने क्वांटिटी को एक बार और वैल्यू फील्ड में रखा। हाँ, याद रखिएगा, हम किसी भी इसमें फिल्टर में, कॉलम में, रो में हम किसी भी वैल्यू को वन टाइम ही रख सकते हैं और किसी एक इसमें से किसी एक में ही रख सकते हैं। बट वैल्यू के अंदर में हम एक फील्ड को दो बार, तीन बार, चार बार रखा जा सकता है। तो जैसे कि हमने बताया था कि हम इस साइड में क्लिक करते हैं एरो की पे, तो यहाँ पे आप बहुत सारे ऑप्शन दिखते हैं। इसमें से आपका सबसे लास्ट वाला ऑप्शन होता है वैल्यू फील्ड सेटिंग। इस वैल्यू फील्ड सेटिंग पे मैं जाऊंगा और यहाँ देखिए सम है, काउंट है, सब कुछ है, बट यहाँ शो एज वैल्यू पे आते हैं, जिसमें बाय डिफॉल्ट होता है नो कैलकुलेशन। इस नो कैलकुलेशन पे जब आप ड्रॉप डाउन करते हैं तो बहुत सारे कैलकुलेशन वाले पार्ट आते हैं। तो इसमें मैंने परसेंटेज ऑफ को सिलेक्ट किया, जी हाँ, परसेंटेज ऑफ को सिलेक्ट किया और हमने टारगेट ले लिया। तो क्या करेगा, टारगेट अमाउंट टारगेट से बाकी सबको डिवाइड करके उसका परसेंटेज कैलकुलेट कर देगा। समझ में आया रैश अहमद जी, लकीकांत जी या सतेंद्र जी?
Yes sir.
हाँ सर, समझ गया।
उसी तरीके से और भी चीजें हैं, जैसे कि मुझे यहाँ पे वैल्यू फील्ड सेटिंग पे गया, कैलकुलेशन में मैं कंट्रीब्यूशन चाहता हूँ कि ओवरऑल का क्या कंट्रीब्यूशन है, तो परसेंटेज ऑफ यहाँ पे तीन चीजें है, percentage of grand total, column total या रो टोटल। तो grand total, column total, row total होता क्या है, पहले इस चीज को समझते हैं, ठीक है। तो मैं हटा देता हूं और मान लीजिए मैं प्रोडक्ट को रखता हूं यहाँ पे। अब देखिए कॉलम टोटल आपको जो नीचे आ रहा है, कॉलम वाइज हर प्रोडक्ट का जो टोटल आ रहा है, ये आपका कॉलम टोटल कहलाएगा। और हर नेम का जो यहाँ प्रोडक्ट वाइज है और इसका टोटल यहाँ आ रहा है, वो आपका रो टोटल कहलाता है। इन दोनों का टोटल यहाँ दिख रहा है, इसको ग्रांड टोटल कहते हैं, ठीक है। तो वैल्यू फील्ड सेटिंग में अगर मैंने बोला percentage of total, grand total, तो ये आपका ये 2,26,395 जो है से हर एक नंबर को डिवाइड कर दिया जाएगा और परसेंटेज आपके सामने होगा। अगर मैंने यहाँ पे किया परसेंटेज ऑफ कॉलम टोटल, तो जो नीचे अमाउंट आ रहा था उससे सबको डिवाइड करके उसका परसेंटेज यहाँ पे शो कर दिया। अगर मैंने परसेंटेज ऑफ रो टोटल किया तो जो रो में दिख रहा था उसको परसेंटेज कर देगा।
तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब इसमें अगला आता है percentage of parent total, parent row total. तो ये पेरेंटल रो टोटल जो है ना, इससे इसके अकॉर्डिंग, इससे इसके अकॉर्डिंग, ये पेरेंट रो टोटल के अकॉर्डिंग टोटल निकालेगा। और पेरेंट रो के बाद आपका परसेंटेज ऑफ पेरेंट कॉलम भी आता है, तो कॉलम के हिसाब से करता है, लेकिन इसका यूज नहीं होता है, ठीक है। हाँ, डिफरेंस फ्रॉम, अब जैसे कि मैंने यहाँ प्रोडक्ट को हटा देता हूँ और क्वांटिटी को एक बार और रखता हूँ। तो जैसे कि अब जैसे टारगेट हमने यहाँ पे, एक मिनट, वैल्यू फील्ड सेटिंग पे आता हूँ, कैलकुलेशन पे जाता हूँ और मैंने यहाँ पे परसेंटेज ऑफ टारगेट कर देता हूँ। तो अभी टारगेट परसेंटेज आ रहा है। अब मुझे एक और चाहिए कि कितना अमाउंट फिगर अगर होता, मतलब कि यहाँ 22,129 29 ने 39 पूजा ने सेल किया है, तो कितना और सेल, जो कि 73% है, कितना और सेल करता ताकि वो अपना टारगेट 30,000 अचीव कर लेता। तो वैल्यू फील्ड सेटिंग में आप यहाँ डिफरेंस फ्रॉम करके आपके सामने दिखेगा, डिफरेंस फ्रॉम किसके अकॉर्डिंग, तो मैंने यहाँ टारगेट को सिलेक्ट कर लिया। ये बता रहा है कि आपको 7,87861 जो है वो माइनस चल रहा है, उतना अगर होता तो टारगेट अचीव हो जाता। लेकिन मुझे इसको फिगर में नहीं चाहिए, मुझे इसको फिगर में नहीं करना है। तो वैल्यू फील्ड सेटिंग पे जाऊंगा और यहां हम इसको डिफरेंस फ्रॉम को परसेंटेज ऑफ में कर दूंगा। तो आपको 28% बता रहा है कि भाई 76% है और माइनस में 28% रह गया है। ये सारी कैलकुलेशन हम पिवट के अंदर ही कर रहे हैं, हालांकि इसको बाहर करना पड़ता था लेकिन अब हम अंदर ही कर रहे हैं। रनिंग टोटल, जैसे कि मान लीजिए कि मैंने मंथ वाइज टोटल निकाला हुआ है, मैं एक बार इस तरह हटा देता हूँ। तो मान लीजिए मैं मंथ यहाँ पे लास्ट में मंथ डाल देता हूँ और नीचे की तरफ मैंने ड्रैग कर दिया, पिवट टेबल पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद मैंने क्या किया, मंथ को लिया यहाँ रो में। अब प्रॉब्लम है कि क्वांटिटी का मुझे टोटल तो चाहिए, जैसे हमने क्वांटिटी यहाँ पे रख दिया तो क्वांटिटी का टोटल तो आ रहा है, लेकिन मुझे क्यूमुलेटिव टोटल चाहिए। मतलब जैन में हमारा इतना, हमारे फिगर इतना था, कुछ सेल इतना था, फैब में 46 और ऐड हुआ, तो जैन फैब मिला के फैब तक हमें टोटल कितना कर लिया। जो क्यूमुलेटिव टोटल होता है उसको यहाँ रनिंग टोटल कहा जाता है।
तो इसको रखिए एक बार आओ, अरे वैल्यू फील्ड सेटिंग में जाइए, शो वैल्यू एज पे जाइए और यहाँ पे आप रनिंग टोटल रख लीजिए मंथ वाइज, ये आपका रनिंग टोटल आ गया। इसने जैन 5 को जोड़ के यहाँ दिखा दिया, फिर जैन 5 मार्च को जोड़ के इसने यहाँ दिखा दिया। तो क्यूमुलेटिव टोटल इसको कहते हैं। अगर क्यूमुलेटिव परसेंटेज चाहते हैं कि भाई परसेंटेज कंट्रीब्यूशन परसेंटेज क्यूमुलेटिव में चाहिए, तो रनिंग टोटल में यहाँ पे आपको परसेंटेज आपको दिख जाता है। ठीक है कि भाई फरवरी में टोटल, माने फरवरी में टोटल सेल का 7% था, 20 माने 27% फरवरी में हो गया, और जनवरी में 7% था, फिर 34 पर 42 ऐसे होते होते 100% तक पहुंचा है। तो इसका यूज हम लोग डैशबोर्ड में या कुछ तरह के क्रिटिकल रिपोर्ट में हम ज्यादातर यूज करते हैं। ओके, समझ में आया?
हाँ सर।
अब इसमें आगे बढ़ते हैं। तो जो फील्ड का टोटल है आप एक बार अपने हिसाब से देख लीजिएगा, कुछ और चीजें आपको परेशान करे तो बताइएगा, कल हम बता देंगे, सब प्रैक्टिस करके एक बार देख लीजिएगा। ठीक है,
ठीक।
तो हमने फील्ड कैलकुलेशन कर लिया, अब हम यानी आइटम कैलकुलेशन कर लिया, हम बात करेंगे फील्ड कैलकुलेशन की। फील्ड कैलकुलेशन क्या होता है? जैसे आप data में देख रहे हैं, मैंने क्वांटिटी और एमआरपी लिया हुआ है, लिया हुआ है सर। यहाँ पे अमाउंट नहीं है, मतलब कि 45 जो है वो हमारा सेल है, 69 क्वांटिटी का टोटल नहीं है, पर क्वांटिटी पर पीस 45 रुपीज का सेल है। अगर हम अमाउंट निकालने जाए तो 69 मल्टीप्लाई बाई 45 होगा। तो उस केस में हम क्या करेंगे, पिवट टेबल के अंदर ही रिपोर्ट बनाना चाहते हैं तो हमने नेम यहाँ रख दिया और हमने क्वांटिटी रख दी। अब यहाँ पे एमआरपी का टोटल रखना गलत होगा, तो हमने वैल्यू फील्ड सेटिंग में गया और एमआरपी का एवरेज ले लिया। ओके, मैं इस डेसिमल प्लेसेस को भी रिमूव यहाँ से कर देता हूँ। अब मुझे यहाँ एक चाहिए टोटल अमाउंट का, तो एक नई कैलकुलेटेड फील्ड को क्रिएट करने के लिए पिवट टेबल एनालाइज में हम जाएंगे, वैल्यू फील्ड आइटम पे जाएंगे, कैलकुलेटेड फील्ड पे जाएंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे अमाउंट, और अमाउंट में यहाँ हम करते हैं Quantity multiply by MRP, add and okay. Sum amount आ गया।
हम्म।
ओके, मुझे इस पे मान लीजिए टैक्स निकालना, 2% का कमीशन निकालना है, तो यहाँ पे कमीशन और मैंने अमाउंट को सेलेक्ट किया, मल्टीप्लाई बाय 2% ऐड किया। मुझे इसका जीएसटी निकालना है 18% कैलकुलेटेड, यहाँ पे हम जीएसटी और यहाँ हम वापस इसका अमाउंट को लीजिए मल्टीप्लाई बाय 18%, और मुझे इन सबों का टोटल अमाउंट चाहिए। तो कैलकुलेटर में हमने यहाँ पे टोटल यहाँ पे दिया टोटल, और यहाँ जो है हमने अमाउंट इंसर्ट किया प्लस कमीशन प्लस जीएसटी और इसको ऐड कर दिया, यहाँ पे इसका टोटल आया। ओके, तो इसमें अगला क्वेश्चन आता है कि क्या इसमें हम सिर्फ मैथमेटिकल कैलकुलेशन, माने प्लस माइनस मल्टीप्लाई जो होता है मैथमेटिकल, वही कर पाएंगे, कुछ और भी कर सकते हैं? तो कुछ और भी कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना होगा, आपको फिल आइटम, जैसे मान लीजिए कि ये जो टोटल आया हुआ है मैं उसे राउंड करना चाहता हूं, मैं राउंड टोटल चाहिए, या फिर हाँ राउंड करना चाहता यहाँ पे आर टोटल. तो Excel का राउंड का फॉर्मूला होता है ROUND round, bracket open किया और हमने यहां से टोटल को लिया, कॉमा 0 एंड ब्रैकेट को क्लोज किया, और यहाँ पे डेसिमल हट गया। अब अगला क्वेश्चन आता है, क्या इसी तरह का सिंपल कैलकुलेशन हो सकता है या थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट भी हो सकता है? जैसे कि मैं एक बार और इसमें पिवट लगा रहा हूं, और पिवट में मैं क्या कर रहा हूं कि नेम बाय जी मैं क्वांटिटी यहां लिया। अब मुझे यहां इंसेंटिव देना है। इंसेंटिव का रूल यह है कि अगर हमने 20,000, मतलब कि हमारा जो 20,000 से नीचे है उसको 5,000, जो 25,000 से नीचे है उसको 10,000 और जो 25,000 से ऊपर है उसको आपको 20,000 देना है इंसेंटिव।
तो इसके लिए भी हम वैल्यू फील्ड सेटिंग में आता हूँ, कैलकुलेटेड फील्ड पे आता हूँ और यहाँ पे INC और फिर यहाँ पे हम करते हैं if, if में आते हैं। अब हम लेते हैं यहाँ पे क्वांटिटी को, quantity is less than equal to 20,000, तो यहाँ पे 5,000 देना है। फिर अगेन if लगाते हैं, क्वांटिटी को सिलेक्ट करते हैं और बोलते हैं लेस देन इक्वल टू 25,000, तो यहाँ पे 10,000 करना है, अदरवाइज 15,000। और दो इफ है तो दो ब्रैकेट क्लोज होगा, ठीक है,
हम्म।
क्लियर है? कोई डाउट इसमें? ओके,
हम्म।
कोई दिक्कत इसमें?
No sir.
तो समझ में आया आपको कैलकुलेशन?
हाँ sir.
Yes sir.
अब हमने अभी हमें आइटम कैलकुलेशन चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल मैं मंथ वाइज ही टोटल ले रहा हूं, मान लीजिए यहाँ। तो अब प्रॉब्लम क्या है कि मंथ इन the text है, अगर डेट वाला मंथ होता तो हम इसको ग्रुप कर लेते हैं, तो हम नॉर्मल ग्रुप भी कर सकते हैं। जैसे हमने मुझे ए चाहिए क्वार्टर का, एक क्वार्टर के चाहिए, तो मैंने यहाँ पे जैन 5 मार्च को लिया, राइट क्लिक किया और मैंने इसको ग्रुप कर दिया, तो यहाँ इसका टोटल आ गया। तो मुझे इसका टोटल ही नहीं, और भी बहुत सारे फॉर्मूले वगैरह और चीजें लगानी है। तो मुझे यहाँ पे क्वार्टर वन, मान लीजिए मुझे यहाँ पे नीचे दिखाना है क्वार्टर वाइज कमीशन, ठीक है, मतलब कि मुझे जैन 5 मार्च का टोटल निकाल के उसका 2% निकालना है, इसी के नीचे कमीशन दिखाना होता है हमें। तो कैलकुलेटेड, यहाँ पे कैलकुलेटेड फील्ड नहीं काम करेगा, कैलकुलेटेड आइटम। अब देखिए कैलकुलेटेड आइटम तो एक्टिवेट ही नहीं है। कैलकुलेटेड आइटम कब एक्टिवेट होगा? जब आप आइटम के ऊपर अपना कर्सर को रखेंगे। मैंने आइटम के ऊपर अपना कर्सर को रखा, अब देखिए यहाँ हमारा हाईलाइटेड है।
हम्म।
तो कैलकुलेटेड आइटम पे हम आते हैं, ओ सॉरी माफ कीजिएगा, इसमें थोड़ा सा इशू है क्योंकि हमें बहुत सारे ग्रुपिंग वगैरह कर दिए, ग्रुपिंग कर दिया है ना, तो ग्रुपिंग जब हो जाता है तो कैलकुलेटेड फील्ड वर्क नहीं करता है सर। तो मुझे इसको अलग एक सीट पे ले आके समझाना होगा।
तो मैंने यहाँ पे मंथ और क्वार्टर दे दिया। उसके बाद मैं यहाँ पे कैलकुलेटेड आइटम पे आता हूँ और यहाँ पे मैं क्वार्टर वन इसको प्लस किया, इसको प्लस किया, मार्च को प्लस किया और मुझे इसका 2% निकालना है, मल्टीप्लाई बाय 2%। आ गया क्वार्टर वन,
हम्म।
समझे? तो ऐसे भी आगे भी आप कर सकते हो, फील्ड को भी कैलकुलेट कर सकते हो। अब यहाँ पे एक चीज और आता है, यहाँ पे लिस्ट, आपको ये देखना है कि क्या क्या कैलकुलेशन हो रखा है, क्या क्या कैलकुलेशन हो रखा है। तो इसी में पिवट टेबल में जाइए, यहीं पे आपको दिखेगा लिस्ट फॉर्म, क्लिक कीजिए, अलग एक सीट पे सारी कैलकुलेशन आपको यहाँ दिखा देगा कि इसके अंदर किस तरह की कैलकुलेशन हुआ है, फील्ड की कैलकुलेशन एंड ऑल्सो आइटम की कैलकुलेशन यहाँ लिस्ट करके दिखा देगा। तो ये किसके लिए है, जैसे कि आपके पास कोई पिवट टेबल बन के आया और आपने देखा कि भाई हमारे पिवट टेबल में तो यहाँ अमाउंट का भी कॉलम है, कमीशन का भी कॉलम है, जीएसटी का भी कॉलम है, बट हमारे data में तो ऐसा है ही नहीं, क्या कैलकुलेट किया गया है? तो कैलकुलेट करने का सबसे सबसे अच्छा क्या आपको देखना है कि क्या कैलकुलेशन है, कितना परसेंटेज निकाला है। तो आप लिस्ट फॉर्मूला पे क्लिक करेंगे तो एक नई सीट के ऊपर पूरी की पूरी कैलकुलेशन आ जाएगी, समझे? हेलो।
हाँ सर।
Yes sir.
तो अब इसको सिर्फ देख लेने से समझ में नहीं आएगा, इसको समझने के लिए आपको क्या करना होगा,
Practice.
तो जी हाँ, प्रैक्टिस करना होगा। प्रैक्टिस के लिए चाहिए प्रैक्टिस सीट। तो मैं आप लोगों को ये फाइल दे रहा हूँ, लकीकांत है ना फाइल,
नहीं सर, ये नहीं है सर, सिंगा है सर मेरा।
क्या
सिंगा LAKSINGA से डालिए सर, आ जाएगा।
SIN
GH है। हाँ ये वाला सर।
आया,
सर कल का भी फाइल मेरे पास आया नहीं सर।
कल क्लास नहीं हुई।
कल जो फाइल भेजा था उसी पे रिप्लाई कर दिया था मैं।
हाँ, अब मेरे पास आया नहीं।
कल हम प्रॉब्लम सॉल्व किए थे कल।
हाँ, वो वाला नहीं आया।
ओके,
सर क्लास हुई थी कल?
कल क्लास नहीं था इनका, एक इन्हीं का जो प्रॉब्लम था उसी को सॉल्यूशन किया था हमने।
हाँ, ये वाला। वो दोनों दोनों साथ है।
अच्छा, ओके।
नहीं, एक ही में रख दिया था हमने उसमें।
अच्छा। सर और एक चीज।
कल की एक प्रॉब्लम थी वो सॉल्यूशन कर दिया था हमने।
ओके ओके, चलेगा।
हाँ सर, और एक, सॉरी सर, मैं आपको डिस्टर्ब।